हेलो एवरिवन वेल्कम टू माई सिक्रेट एसी कॉर्णर आज हम बनाएंगे ऐसी सबजी जो खाने में बहुत ज्यादा पेस्टी और हेल्दी है यह मैंने लिया है बत्वा यह 500 ग्राम बत्वा है वन टी स्पून कस्मीरी मिर्च पाउडर वन टी स्पून धनिया पाउडर हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और यह सेंधा नमक लिया है मैंने यह टमाटर और प्याज का पेस्ट ले लिया है हां जरा दो व फकली लेसून sunt 1फटी स्पून जीरा हाफ्ती स्पून अजवायं ते start ्थी पृट्ट हीज़ दूप हरी मीड़ बिदता नें चार बोई प्रहून चीलिया है इस बाने चोप कर लिया है पैन ले लिया है और इसमें 2 टीजपून डालेंगे ओयल को गरम होने देंगे और यह मैंने पोटेटो को गोल पीसिस बे कट कर लिया है हमें इनी गोलर ब्राउन होने तट चाई कर लेंगे थोड़ी देर के लिए पोटेटो को भड़ेंगे अब लेते हमें एक गढाई को थोड़ा गरम होने देंगे और इसमें डालेंगे टू टेवल इस्पून ओयल प्राउन कर लोगप कर दो दाल देते हैं पूरे पूरे तो हम अपने अलू को चैक कर लेंगे और हमारे अलू रेडी हो चुका है हमारा मसालक प्यार हो चुका है अब हम डालेंगे इसमें बत्वा और इसे पांच दिन पेलिए भूहिए अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको हमने इसे 5 मिन्ट के लिए भून लिया है और हम इसमें पानी एड नहीं करेंगे क्योंकि बथवा पानी थोड़ा छोड़ देता है अब हम पटैटो को बथवे में मिक्स कर लेंगे हमारी सबजी बनकर रेड़ी हो चुकी है अब हम इसमें मैगी मसाला मिक्स कर देंगे हमारी सबजी बनकर तयार है कर देते हैं अब हम इसे हरे धनी से गार्निष और चलिए बनाइए यह खाने में बहुत ज्यादा स्वादिश्ट लगती है कि में बनाइए